हाय एवरीवन, मैं हूँ शालिनी और Pari Shri Kitchen में आपका वेलकम है गाइस। आज मैं आपके लेके आई हूँ बिल्कुल दुकानों होटलों जैसे मिलने वाले bundi ke laddu, जो खाने बहुत टेस्टी हैं, आप कभी भी घर में बना सकते हैं और बहुत ही ईज़िली हैं, ये बहुत जल्दी बन जाते हैं। यदि कोई फेस्टिवल है तो आराम से आप ये लड्डू तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इसकी recipe स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए गाइस, इसके लिए सबसे पहले मैंने एक बॉल लिया है और बॉल में हम डाल रहे हैं 1 कप के करीब बेसन। तो ये नॉर्मल बेसन है, मैंने इसको पहले से ही अच्छे से छान लिया था। लड्डू को आप यदि बना रहे हैं या कोई भी डिश बना रहे हैं तो आप इसे छान ज़रूर लें, नहीं तो इसमें जो भी कोई गुठलियाँ या लम्स रहते हैं वो अच्छे से हट जाएँगे। इसके बाद फिर मैंने इसमें डाला है 2 चम्मच ऑयल और फिर मैं पानी डाल के इसका एक हल्का सा, लिक्विड फॉर्म में तैयार करने वाली हूँ। तो ये देखिए गाइस, इसमें आप बेसन में ज़्यादा नहीं 2 चम्मच के करीब तेल ज़रूर डालिए। इससे जो हमारी बनती है जो बूंदी है जो बहुत ही खस्ता बनती है, बहुत ही अच्छी कुरकुरी बनती है। तो ये देखिए इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसका एक लिक्विड घोल तैयार करेंगे और घोल हम ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे। बैटर इतना रहेगा जैसे हम, हम भजिया या आलू बंडे के लिए हम तैयार करते हैं बैटर, बस उसी अकॉर्डिंग में हमें अच्छा से इसका एक घोल तैयार करना है। तो याद रखिए, यदि आप बूंदी बनाने जा रहे हैं तो आप इसको फेंटिएगा ज़रूर, बहुत अच्छे से फेंटिए। कम से कम हमें इसे, अ, 10 मिनट तक फेंटना ज़रूरी है। इससे जो हमारी बूंदी है बहुत ही अच्छी कुरकुरी और बहुत ही अच्छी फुली फुली बनती है। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैं इसका एक घोल तैयार कर रही हूँ। और बीच बीच में आप इसे थोड़ा हल्का सा प्रेस ज़रूर कीजिए, क्योंकि बेसन है इसमें गुठलियाँ बीच बीच में बनती हैं, तो हमें गुठलियाँ बिल्कुल नहीं रखना है। तो ये देखिए गाइस, इस तरह से अच्छे से हम इसको मिक्स करते जाएँगे। आप चाहें तो इलेक्ट्रॉनिक ब्लेंडर से भी इसका, उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं हाथ से ही अच्छे से इसको एक, अ, घोल के रूप में तैयार कर रही हूँ। और यदि आप इसे टेस्ट करना चाहते हैं तो आप अच्छे से इसको फेंटिए और थोड़ा सा चम्मच से ऊपर उठा के देखिए, यदि ये इसकी धार बिल्कुल टूटती नहीं है तो समझिए कि हमारे ये जो बूंदी का घोल है परफेक्ट तैयार है। और यदि इसका घोल बीच से टूट रहा है तो समझिए कि अभी हमें इसे और फेंटना है। तो ये देखिए हमारा घोल परफेक्टली तैयार हो गया है। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए ढक के रखेंगे, करीब 5 मिनट के लिए। तो चलिए, तो ये देखिए गाइस, इस तरह से 5 मिनट के बाद हमारा जो घोल है बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो चुका है। बेसन काफ़ी अच्छे से फूल चुका है और देखिए इसकी धार बिल्कुल नहीं बीच से टूट रही है। इसका मतलब हमारा जो, अ, बूंदी का बैटर है बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो चलिए सबसे पहले हम बनाते हैं चाशनी। तो ये देखिए चाशनी बनाने के लिए मैंने एक गंज रखा है। तो इसमें मैं डालूँगी तो सबसे पहले मैं गैस चालू कर रही हूँ और इसमें हम डालेंगे एक कप शक्कर। तो ये देखिए, आप कोई भी नॉर्मल शुगर का यूज़ कर सकते हैं, मोटी या पतली। तो ये देखिए, इसके बाद फिर हम एक कप पानी और आधी गिलास थोड़ा सा पानी हम इसमें और ऐड करेंगे, क्योंकि हमें चाशनी दो या ती दो या एक तार चाशनी नहीं बनाना है। हम इसकी नॉर्मल इतनी चाशनी तैयार रखेंगे कि ये हाथ में अच्छे से चिपचिपे, चिपचिपाने लगे। बस उसी अकॉर्डिंग हमें एक चाशनी तैयार करना है। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से चाशनी में उबाल आ गया है और इसमें फिर मैं डाल रही हूँ food colour. Food colour optional है, लेकिन यदि आप लड्डू बनाने जा रहे हैं तो हल्का सा उसमें कलर डालने के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो मैं लिक्विड कलर डाल रही हूँ। कलर बहुत वैरायटी में आते हैं, कुछ सूखे में आते हैं, लिक्विड में आते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग जैसा आप चाहें डाल सकते हैं। तो ये देखिए, तो मैं एक बहुत ही कम फूड कलर का मैंने यूज़ किया है, सिर्फ आधी चम्मच से के करीब। और उसके बाद ये देखिए हमारी जो चाशनी है काफ़ी अच्छी से पानी लगी है। इसका मतलब हमारी चाशनी परफेक्टली तैयार हो चुकी है। तो गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। तो चलिए अब हम बूंदी बनाते हैं। तो बूंदी बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है, इसमें मैं डाल रही हूँ तेल। तो ये देखिए गाइस, तेल मैंने डाल दिया है और तेल को अच्छा सा गर्म करना है, ज़्यादा तेज़ नहीं करना है और ना ही ज़्यादा इसको ठंडा रखना है। यदि आप ज़्यादा ठंडा रखेंगे या ज़्यादा गर्म करेंगे तो या तो वो बहुत जल्दी जल जाएगी और या तो वो बिल्कुल जो हमारी बूंदी है नीचे तली में चिपक जाएगी। तो आप इसको मीडियम ही रखें। और इसके बाद थोड़ा सा मैं बूंदी का बैटर डाल के देख ली हूँ। ये देखिए, ये ऊपर इस तरह से ऊपर अगर जो बूंदी है उतरने लगी है, इसका मतलब हमारा जो तेल है परफेक्टली तैयार है, गर्म है। तो देखिए मैं इस झारे की सहायता से हल्का सा बूंदी का बैटर डाल रही हूँ और ये देखिए इस तरह से सारी बूंदी है अपने आप ही ऊपर आ जाती हैं और फैल जाती हैं। बस इसी तरह से हल्की धीमी आंच में हम इसको चलाते रहेंगे। और यदि ये बीच में थोड़ा सा यदि बैटर का या कुछ इकट्ठा हो जाता है तो आप इसको हाथ से भी प्रेस कर सकते हैं। तो ये देखिए गाइस, इस तरह से हमारी जो बूंदी है परफेक्टली तैयार हो चुकी है। तो मैंने आधी बूंदी निकाल दी थी, इसे भी हम निकाल देंगे। बहुत ही ईजिली है गाइस, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है बूंदी की, बहुत जल्दी बिल्कुल बाज़ारों जैसी हमारी बूंदी तैयार हो जाती है। तो ये देखिए इस तरह से हम सारी बूंदियाँ निकाल देंगे और तेल हल्का सा हम निथार देंगे जिससे तेल ज़्यादा ना आए इसमें। तो ये देखिए इस तरह से हमारी परफेक्टली बूंदी तैयार हो गई है। जो थोड़ी बहुत रह गई है वो भी मैं ऐसे निकाल दे रही हूँ।
तो देखिए गाइस, और यदि आपको कुछ बड़ी बूंदियाँ या लम्ब्स को दिखते हैं तो आप इसे मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हैं। तो ये देखिए गाइस, हमारी जो बूंदी है बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो चुकी हैं। देखिए कितनी अच्छी शानदार और बिल्कुल गोल बूंदी आई हैं और बहुत ही सॉफ्ट भी हैं, क्रंची हैं। तो ये देखिए इस तरह से बस हमारी बढ़िया सी जो बूंदी है, नमकीन बूंदी है, तैयार है। अभी मैंने इसमें ना नमक का यूज़ किया है, ना ही शुगर का और ना ही किसी और चीज़ का, सिर्फ नॉर्मल ये हमारी बूंदी थी। तो इसमें मैंने नमक भी ऐड नहीं किया है क्योंकि हम मीठी bundi ke laddu बनाने जा रहे हैं, इसलिए मैंने नमक इसमें ऐड नहीं किया है। इसके बाद फिर हम इसमें डालेंगे चाशनी, जो हमारी चाशनी थी। और याद रखिए गाइस, चाशनी आप इसमें गर्म ही डालिए, या तो बनाते समय ही आप बूंदी में चाशनी डाल सकते हैं, क्योंकि चाशनी गर्म रहेगी तब हमारी बूंदी है जो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी और तभी हमारे लड्डू बन पाएंगे। और यदि आप ठंडे में बनाएंगे तो हमारे लड्डू बिल्कुल तैयार नहीं हो पाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से गर्म चाशनी में उसके बाद हमारी जो बूंदी है हम पूरे में अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिएगा धीरे धीरे करके हम सारी बूंदियों को इसमें सीरे में हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए बूंदी है जो सीरे में अच्छे से मिक्स हो चुकी है। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ मगज के बीज, जो लड्डू में आपने अक्सर देखा होगा दुकानों या होटलों में। तो मैंने इनको थोड़ा सा रोस्ट कर लिया था, तो वो भी बस मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ। इसे तो या तो बहुत इससे एक फ्लेवर भी अच्छा आता है और ये देखने में भी बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो ये देखिए गाइस, इस मैं सीरे में अच्छे से बूंदी को मिक्स कर लिया है, जिससे अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो बस इस तरह से मैंने हाथ में थोड़ा सा देसी घी लगा लिया था, जिससे जो मिक्सर है वो हमारे हाथ में बिल्कुल नहीं चिपकेगा। बस इस तरह से प्रोसेस है, हमें लड्डू बनाना है। तो देखिए धीरे धीरे करके इसी तरह से हाथ से प्रेस करके हम अपने सारे लड्डू तैयार कर लेंगे। तो देखिए हमारे लड्डू बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो गए हैं। तो यदि आपको थोड़ा सा लगता है कि ये गोल नहीं आ रहे हैं तो आप इन्हें थोड़ी देर के बाद एक बार फिर दूसरी प्रोसेस में आप इसे हल्का सा हाथ से प्रेस कीजिए, जिससे बहुत ही अच्छे ये सेट हो जाते हैं और परफेक्ट लड्डू लड्डू तैयार हो जाते हैं। तो ये देखिए गाइस, तो बनाते समय ये देखिए काफ़ी घी निकल रहा है, जो हमने इन्हें सेका था वही घी निकल रहा है, इसलिए मैंने अलग से इसमें कोई घी ऐड नहीं किया है। तो ये देखिए बस इसी तरह से परफेक्ट लड्डू हमारे तैयार हो जाएंगे। जैसे हम दुकानों या होटल में खाते हैं। तो आप किसी भी वेकेशन या किसी फेस्टिवल में आप आराम से इन्हें बना सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। तो गाइस, यदि आपको मेरी recipe पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बताइए कि इतनी इजी बूंदी के लड्डू की recipe कैसी लगी, जो खाने में भी बहुत टेस्टी है। Thank you for watching my channel.